नमस्कार स्वागत यापका मैं हूँ आपके साथ रोहित पुनेठा लेकर आया हूँ देश और दुनिया भर की खबरें बेना किसी लाग लपेट के आप बस मेरे साथ साथ मिनट तक बने रहिए आख कान खोल की और इस वक्त मेरे साथ देश के सूचना प्रसारण एवं पर्य प्रकाश जावडेकर जी जोड़े हुए हैं क्योंकि हम लगतार देख रहें कि किसान आंदूलन कैसे जोर पकरता जा रहा है सरकार की तरफ से लगतार पोशिश हो रहा है किसानों को समझाने की लेकिन इसके बावजूद किसान इस आंदूलन को खत्म करने के लिए किसान आंदूलन 16 दिन हो गएं किसानों को अंदूलन करते हुए तबाम कोशिश हैं सरकार की तरफ से हुई हैं लेकिन अभी तक कोई भी एक प्रभावी रिजर्ट निकल कर सामने नहीं आया है मैं चाहूँगा कि अब देश को ये समझाएं कि जो कृशी कानून जिसको ये हलो हाँ मैं आपको बताना चाहता हूं कि पहला मुद्दा यह है कि ये एपी एंसी के विरोध में मैंने 40 साल से किसानों की मांग सुनी है कि एपी एंसी को हमें कंपल्शन मत करो और हमें निश्चित रूप से आल्टरनेट डो एपी एंसी बंद करने की बात नहीं कही हमने भी नहीं कही एपी एंसी रहेगी और वहां मंडी में जो भी आज प्रूव विवस्ता है वो रहेगी लेकिन बाहर भी एक दूसरी मंडी निकल सकती है या दो तीन मंडी भी निकाल सकती है और जहां किसां को जादा पैसा मिलेगा वो रहना चाहिए तो ये बहुत महतोपूर्ण है तो ये उसके फाइदे की बात है दूसरी चीज जो MSP है वो चालू रहेगी ये लिखित आश्वासन देने को भी सरकार तयार है आज तक बिना लिखा पड़ी के 55 सा रही चलेगी ये बता रहे तो ये हम दूसरा काम कर रहे है तीसरा काम और यही सरकार है कि जिनोंने MSP का स्वामिनाथन फार्मिला लागू किया कॉस प्लस 50% ये बहुत महतोपूर्ण है दूसरा बात है कि जब किसानों को लगा कि APMC के बाहर जो है उनको टैक्स नहीं होगा तो हमने यह कहा है कि दोनों को समान में होगा और राज्य सरकारों को रजिस्ट्रेशन करना है उसके नियम वह बना सकते हैं दूसरा है कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग कॉन्ट्रैक्ट तो 1980 में आमरेंदर सिंग ने चालू किया पेप्सी को के अलू लगाने के लिए ले आरें वहां कॉन्ट्रैक्ट कानून अल्रीडी बन भी गया है हमने सवरक्षन दिया है कि कउन्ट्रैक्क कानून के द्वारा हम किसान को सवरख्षित करते हैं कि किसी भी तरह से भूमी का सवदा नहीं होगा । Daveॹंई पर खड़े फैसल का होगा बाकि कुछ नहीं होगा औ और किसमें से कभी भी किसान बाहर आ सकता है ये भी हमने कहा है तो ये मुझा अश्चर होता है कि 2007 में यूपिये ने और कॉंग्रेस की राजसरकार थी और शरत पौवार प्रशीमंत्री थे और उन्होंने तब APMC की अलग व्यवस्ता करने के लिए model act बनाया ऐसा ही और वो सभी राज्यों को follow up किया सभी राज्यों में से दस राज्यों ने वो कानून स्विकार भी किया तो अब कैसे मना करते हो और contract act भी 15 राज्यों में आज लागू है जहां सारे Congress के मुक्यमंत्री थे तो contract act है आज नया किया तो उसके खिलाब कैसे बोलते हैं एपी एंसी का व्यवस्ता पहले ही model कानून किया था उसके खिलाब आप कैसे बोलते हैं और Essential Commodities Act तो सब की मांग थी कि Essential Commodities Act रद्वकरों कि इसान का गला गोटने वाला ये कानून है अब हमने मुक्त किया राहूल गांजी ने खुद प्रेस Conference में कहा था कि हम अलू अगरे बाहर करेंगे और अभी मैं एक चैनल पर सुन रहा था मोहन प्रकाश Congress के नेता कह रहे थे कि यह तो अलू अगरे सब बाहर किया रही यही त 55 साल हो गए हैं अब तक ऐसी कोई मांग किसी भी किसान की तरफ से नहीं की गई कि आप MSP को लिखित में दीजे MSP की गारंटी को लेकर कानून लाईए अब आप यह नया क्रिशी कानून लेकर आए हैं इसके पीछे आप क्या वज़े देखते हैं कि अचानक से यह नया पात ही MSP की मांग इतनी जोर पकड़ गई कि उसको लिखित में दीजे उसको कानून में गरंटी दीजे उसके प्रोक्यूर्मेंट की हमको गरंटी दीजे कि इस किसान सड़क पर उतर गए और 16 दिन से धरने पर बैठे हुए अचानक से इस कानून के आने के बात क्यों MSP की जादा धान APMC में बेचा है सरकार ने खरीद किया है पिछले साल से जादा MSP उनको मिली है 34,000 करोड रुपे आज किसानों को पंजाब में मिले है ये केवल और केवल ये इसी कारण मिले है कि MSP जीवित है तो ये जान बुझ के ब्रहम फैला गया कि MSP कतम होगी तो आपकी धान करीद कतम होगी तो तीनों कानुन बनने के बाद भी चल रहा है जो हाथ में अच्छे सोने का कंगन पहनोगे तो कंगन के लिए आएने की जुर्वत नहीं होती तो ये हमें समझना चाहिए कि निश्चित रूप से ये एक प्रोग्रेसिव कानुन किया है और तो उसको हमें आगे बढ़ाना चाहिए ये मेरा अगरा है प्रकाजी अभी आपने एक शब्द का इस्तमाल किया भ्रम इसी शब्द का इस्तमाल प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने भी किया था कि ये जो नया कृशी कानून है इसको लेकर एक भ्रम पहला जा रहा है सवाल ये मूल कहां अंदोलन हो रहा है क्या केरल में अंदोलन हो रहा है तमिर नाडू में अंदोलन हो रहा है आंधर में हो रहा है तेलंगना में हो रहा है महराष्ट में हो रहा है गुजरात में हो रहा है मध्यपरदेश में हो रहा है बिहार में हो रहा है उडिसा में हो रहा है उत्तर प्रदेश में हो रहा है राजस्तान में हो रहा है नहीं हो रहा है केवल पंजाब में हो रहा है और पंजाब में जो हो रहा है वो तीनों राजनीतिक दल वहां वुसी भ्रह्म को पालने में लगे है उसमें अकाली दल भी है आम आदमी पार्टी भी है और मूल अंग्रेस दल भी है तो पंजाब में ही अंदूलन है अच्छा एक चीज और है प्रकाश जी जैसे जैसे अंदूलन बढ़ता जा रहा है किसानों का वैसे वैसे इसमें बहुत नई चीजें हो रही है है मैं आगर आज की अगर बात करूँ तो जो ठीकरी बर्डर पर किसान बेटे हुए धरने पर आंधूलन जो किसान कर रहे है उनके हाथों में आज शरजिल इमाम के पोस्टर नजर आए उनके हाथों में अमर खालित के आज पोस्टर नजर आए बिल्कुल हाइजैक करने की कोशिश हो रही है किसानों का अंदोलन अब किसानों का नहीं रहा है वो अब शर्जील इमाम और उनको गिरवतार क्यों किया है और पुलीस ने भी बेल क्यों नहीं दिया है क्योंकि उपर चारशिट जो है उसमें दम है और इसी लिए उनको छोड तो यह मांग किसान के अंदोलन का हिस्सा कैसे हो सकती है लेकिन ये केवल हुआ नहीं मैंने दो दिन पहले लंडन के नियॉक के कैनेडा के ऑस्ट्रिलिया के प्रदर्शन देखे वहां खालिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे खालिस्तान के जंडे फेराएगे खालिस्तान क पूरा जो उनके लीडर्स है उनके फोटो ले रहा है तो ये जो सब हो रहा है इसका मतलब है कि निश्चित रूप से इस आंदोलन का फाइदा उठा कर फिर से एक शाहिंबाग का माहल तैयार करनी की ये कोशिश है और उसका देश में एक ये देश में एक बड़ा प्रॉब् पीछे कौन लोग है और क्या सरकार की उनके बराबर नजर है अगर किसानों का अंदोलन है कोई इसको हाईजैक करने के कोशिश कर रहा है इतनी गलत दिशा दे रहा है कि उन लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं शर्जिल इमाम पर ये आरूप है कि असम को देश से अलग करने की कोशिश वाले बयान देता है और उमर खालित पर टुकले टुकले गैंड देश जरो कारूप है तो ऐसे शक्सों के तस्वीरें अगर इस तरह के अंदोलन में लहराई जाएंगी तो सरकार के लिए बड़ी चिंता की बात होनी चाहिए नहीं लिकिन चिंता की बात है ये किसानों की लिए भी चिंता की बात है कि उनका अंदोलन तो भटक गया तो किसानों को चाहिए कि आप घर वापत जाए अंदोलन सड़क पर जो चल रहा है वो समाप्त करे और जो 40 लोग उन्होंने प्रतिनीधी के रूप में चुने है उनको चर्चा करने के लिए और बेजे कुरुशी मंत्री ने निमंत्रन डिया है कि चर्चा और भी करने को हम तयार है और जो सारे संशोधन है वो कैसे होंगे वो भी बताए जाएंगे तो बात किस पॉइंट पर अटक रही है क्योंकि हम तो देख रहे हैं कि ऐसा नहीं कि सरकार की और से प्रयास नहीं हो रहे एक बार नहीं पांच-पांच बार सरकार की और से प्रयास किये गए किसा संजाब के सर्वसामानिक किसान आये है उनको आवान करना चाहता हूं कि भाई आप देखिए आपके अंदोलन को भटकाने की कोई कोशिश कर रहा है उससे बचिए और आपकी मांगे मूल जो थी ब्रहम एक जो पैदा किया था कि मेस्पी जाएगी यह वो नहीं जा रही है और जो रिपेर करना चाहिए जो संशोदन करने चाहिए वह सरकार मानने किये है तो उसको आगे लेकर जाएंगे आप पराली का मुद्दा भी आगे आ सकता है उसका भी solution निकालेंगे तो चिंता ना करें लेकिन एक अभी या अंदोलन्द खतम करने का समय है किसी को करोना नो हो और थंड में किसी को दुरगटना नो हो ये देखने की जुरुत है प्रकार जी आपने MSP पर यहाँ पर इंडिया नियूस के माद्यम से किसानों को भ्रहम दूर करने का प्रयास किया है एक और किसानों की चिंता का विशह है वो है नहीं यह तो बिलकुल साफ है Contract Act ही बना है किसान के सवरक्षन के लिए और Contract Act में सपष्ट लिखा है कि सवधा केवल और केवल खड़े फसल का होगा जमीन का नहीं होगा और इवन फसल के सवधे से भी किसान कभी भी बाहर आ सकता है अगर उसको जादा दाम दूसरा कोई दे रहा है तो लेकिन हमें समझना चाहिए गंबिर बात क्या है हमारे देश के कृशी की उत्पादकता दुनिया से आधी है और ये उत्पादकता बढ़ाना ही किसान के समुरुदिका मार्ग प्रशस्त करता है ये उत्पादक बढ़ाने के लिए निवेश चाहिए तक्निक चाहिए नए खाद और नए बीच चाहिए ये करने के लिए कोई पैसा डालने को अगर तैयार है और कॉंट्रैक फार्मिंग करना चाहता है तो किसान का कोई भी आधिकार नहीं जाएगा लेकिन एक नए सीरे से खेती होगी और किसान को डबल आए मिलेगी ये तुरंच शुरू होगा तो ये क्यों बुरा बात है और उसके भूमी का कभी सवधा नहीं होगा और एक चीज़ और है प्रकाजी यही इसी क्लॉस से लेकर जो नेक्स क्लॉस है उसको लेकर भी मिसगाइट किया जा रहा है कि जमीन आपकी हत्या लेंगे उसके बाद आप SDM से ओपर कही नहीं जा पाओगे कोर्ट में आप आगे नहीं जा पाओगे ये भी एक तरह से भ्रम पहलाने के कोशिश की जा रहे हैं इसको भी थोड़ा सा दूर कीजिए आप ये तो ऐसा है ये कभी कहा ही नहीं कि व्यापारियों कोई बेचना पड़ेगा ये तो APMC में भी RTI होते है व्यापारियों होते है लेकिन 30-40 जिनको लाइसंस मिलता है वो ही उनके पास ही देना पड़ता है तो हम दोनों दुकाने एक तरह से चालू रखेंगे APMC भी चालू रहेगी और बाहर का भी दुकान किसी का है तो चालू रहेगा जहां किसान को फाइदे का सवदा नजर आएगा वही वो बेचेंगे अपने घर से भी बेच सकेंगे आज सामान उठा कर APMC में लाना पड़ता है अगर कोई उनके घर से ले जाने को तयार है और घर से अच्छा सवदा मिलता है तो वो किसान घर से सवदा करेगा लेकिन प्रकाश जी अब तक जो बात समझ में आ रही है किसानों ने हर बार सरकार के प्रस्ताफ को वापस लोटा दिया हर बार जो मीटिंग है वो बेनतीजा नजर आ रही है अब तक तो किसान सिर्फ एक बात पर अड़े है कि आपको ये बिल वापस लेने पड़ेंगे और येस या नो की बात आ गई है आपको लग रहा है कि येस या नो इस समस्या का समाधान हो सकता है क्योंकि किसान दमकी दे रहे हैं कि सरकार येस या नो अगर नहीं करती है किसानों कोई खाद और बाकी चीजों के आपूर्थी करने की जरुष जब पड़ी तो शुरू हुए और पजाब के रेल शुरू हुए इतना आसान भी नहीं होता है और दूसरी बात समझनी चाहिए कि किसान अंदोलन को कोई हवा तो दे रहा है कोई जान बुझ के उनका समाधान होने के बावजूद भी उसको खीचना चाहता है वो कौन है उनके रूप भी सामने आएंगे चेहरे भी सामने आएंगे और ये किसान के शत्रू होंगे किसान के मित्र नहीं हो सकते है सब मैं इससे पहले कि मैं बंगाल चुनाव पर चलू मैं आपसे चाहूंगा कि ये आप मुझे बताए कि किस तरीके से इस समस्या का समधान आप लोग करेंगे सरकार का आगी रहेगा क्यूंकि अगर ये बढ़ता है तो फिर जाहिर तो पर दिक्कत है बढ़ने वाली कि किसन किसी रूप से चर्चा से ही समस्याहल होती है खुदरंग करने से नहीं होती है और इसलिए अगर खुदरंग का बात आती है तो निश्चित रूप से कानून व्यवस्ता कैसे मेंटेन करना है ये सरकार जानती है लेकिन उससे ज्यादा महतोपूर्ण है समवाद और कल भी एक तरह से प्रधान मंतिय ने कहा कि समवाद ही आखिरी रास्ता है महतोपूर्ण रास्ता है और मुझे विश्वास है कि समवाद होगा समस्या हल होगी समाधान निकलेगा क्या सरकार किसान कानून वापस लेगी जो किसान कह रहे है नहीं वापस लेने का सवाल ही नहीं है जब उसमें अगर जो आशन का है उसका अगर समाधान होता है तो वापस लेने का कहा सवाल आता है अरी ये किसान के फाइदे के लिए किया है ये किसान ने देश बर मांग की इसके लिए हुआ है यही कानून 2007 में शरत पवार ने किया था जो 10 राज्यों ने स्विकार किया है यही कानून कॉंग्रेस के 15 मुख्य मंत्रियों ने स्विकार करके कॉंट्रेक्ट भार्मिंग लागू किया है Essential Commodities Act रद करने की मांग पहले से ही हुई है तो यह जो सब हुआ है वो किसानों के मांगों पर हुआ है और वो मांग आज की नहीं है 15-20 साल से है इसमें भुपेंदर मान है उनके खुद के ऐसे बहुत सारे मैं दिखा सकता हूँ ट्रिब्यून के न्यूज क्लिपिंग्स की जिसमें लिखा है कि भाई यह सब सरकार गलत कर रही है हमें एपीमसी से मुक्ति चाहिए हमें कॉंट्रैक्ट फार्मिंग की इजाज़त चाहिए और धंग से चाहिए यही वो मांग कर रहे है किसान अंदूलन को हवा देने की पीछे आप विपक्ष का कुछ रोल देख रहे हैं क्योंकि हमने देखा था राहूल गांधी पांच लोगों के साथ राश्पती से मिल ले जाते हैं लेकिन उससे पहले उनीकी पार्टी के दिखवेजर सिंग ट्वीट कर देते हैं कि हमको क खिरोप माहौल करे अभी इतना सब हो रहा है तो भी राजस्तान की किसान ने बीजेपी को वोट दिया है कभी जो सीटे हमने नहीं जीती वो जीती है इसका मतलब क्या है कुरिशिव सुदार को उन्होंने पसंद किया है अगर नापसंद होता तो वो हमें वोट नहीं देते अरुनाचल में दिये है क्या अरुनाचल में किसान नहीं है राजस्ता तेलंगना में एकदम मुख्यमंदरी के सीट के नजदीक जो सीट है वो हमने जीती है तो वो भी तो किसान ही है तो किसान अगर एक के बाद एक अपना पक्ष बता रहे है तो ये कैसे हो का ठीके सर मैं बंगाल चुनाव पर आता हूँ मुझे लगता है कि आपने जो बाते कहीं है काफी हद तक जो किशानों की शंकाओं का समाधान है आपने point to point किया है मैं बंगाल चुनाव पर आता हूँ सर बंगाल में अभी हम देख रहे हैं कि जो स्थिथी है वो बहुत खराब स्थिथी एक तरह से नजर आ रहे है चुनावी हिंसा देखने को मिल रही है बीजेपी लगातार इस बात के आरोप भी लगाती रही है कि कई बीजेपी कारे करता है करीब सवा सो बीजेपी कारे करता है जिनकी हर्तिया करदी के और टीमसी पर सीधा आरोप लगता है लेकिन इस बार तो निशाना सीधा बीजेपी अध्यक्स जेपी नडड़ा महामंत्री केलाश में जवर गिये है यह हो क्या रहा बंगाल में नहीं इसलिए कल जो बंगाल में गटित हुआ है वो अचानक नहीं हुआ है वो साजिस के तहत हुआ है और जिस तरह से तुनमल कॉंग्रेश डर गई है उनको सत्ता जाने का पूरा चित्र दिख रहा है इसलिए वो किसी भी तरह से बीजेपी को हराने के लिए बीजेपी के कारेकरताओं के हत्या करना और बीजेपी के नेताओं पर हमले करना ये उन्होंने काम शुरू किया है उनको लगता है कि इसी तरह से हम जीतेंगे अब वो नहीं जीतेंगे नहीं जीतेंगे नहीं जीते है जंता उनको हराएगी लेकिन प्रकाश जी जो एक टक्राव इस सब्सक्राव पश्रिम बंगाल में देखने को मिल रहा है मुझे लगता है वो स्वस्त लोगतंत्र के लिए तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है एक कि शब्दों का अस्तवाल हम देख रहे हैं कि डिरेक्ली इंडिरेक्ली किया जा रहा है यह एक स्वस्त लोगतंत्र के लिए तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं नहीं इसलिए यह कॉंसी सिविलिटी है यही तो हमारी इच्छा है और इसलिए जो जिस तरह से ममता की भाषा है नडड़ा फट्ड़ा चड़ा यह क्या भाषा है कौंसी सिविलिटी है और यह इस तरह से अगर कोई कहेगा तो यह कोई सभेता तो है नहीं सारी सभेता की मर्यादा लांग दी अरे हर जाओगे एक बार चुनाओ तो क्यों नहीं हरोगे आपको कोई अमर वर्दन मिला है कि आप कैसे भी काम करोगे तो भी जीते रहोगे नहीं दी मिला है तो यह हमें समझना चाहिए कि चुनाओ में हर जीत होती है इस बार आपकी बार यह हर ने की है तो हरो सर जो अभी राज़पाल ने जो सिफारिश की है अब सेंटर को उस पर आगे अब क्या एक्शन सेंटर लेने वाला है क्योंकि यह भी जानकारी है कि डीजीपी और मुखे सचिव को तलब किया गया है जिस तरह से हिंसा वहाँ पर हो रही है इसके बाद बीजेपी अब किस भी इस तारीक को बंगाल में जा रहे है हमारा तो प्रचार का काम है हम यह विश्वास करते हैं कि हिंसा का रास्ता छोडेंगे और आचा सहीता लागू होने पर तो निश्चित ही समाप्त होती है होनी चाहिए लेकिन चुनाव में भी इस तरह से दंगा करने की कोशिश करे तो उनके दूर डिपोसित भी नहीं बचेंगे यह मैं कहना चाता हूं बीजेपी नेताई राश्पति शासन की मांग कर रहे हैं क्या यह समय सरकार के दिमाग में विकल्प हो सकता राश्पति शासन नहीं नहीं देखो पार्टी तो अपने तरीके से मांग करती है जो भी सरकार अपने तरीके से निर्ने करती है तो सरकार के निर्ने तो ग्रह मंतरा ले करता है सरकार करती है इसके बारे में जब हुआ नहीं है तो चर्चा करना गलत है अब अमिच्छा जाने वाले हैं पश्चिम बंगाल के दौरे पर अभी जेपी नडडा जी दो दिन के दौरे पर गए थे हमें देखा उनके साथ क्या हुआ अब अमिच्छा जाने वाले हैं आगे की वहाँ पर क्या रणीती रहने वाली है नहीं हम तो परचार करेंगे देश बर के हमारे कारे करता जाते हैं वो केते हैं बाहर के क्यों आ रहे हैं अरे पूरा बंगाल उड़ गया है 200 परसे बहार बंगाली है बंगाल में रहते हैं बंगाल में ही आजिविका करते हैं और बंगाल के अच्छा सोनार बंगला करने के लिए इस बार ममता को हराएंगे और भाज़बा को जिताएंगे ममताब एनरजी सिर्फ यह नहीं कहती है कि बाहर के हैं ममताब एनरजी जो term यूज की है कि यह बाहर के गुंडे हैं इनको मत घुसने दो आपको क्या लगता है कि यह जमीन खिसक टीवी दिख रही है इस तरह से इस तरह की इस तरह की चीजें हो रही है बिलकुल जमीन खिसक ने लगी है यह उनको भी एहसास हो गया है और सबसे महत्व पूर्ण बात है कि यह अब समझ नहीं रहे कि क्या करे लेकिन वो हिंसा के रास्ते किसी वाद दूसरा कुछ सोच नहीं सकते हमें उनको समझना चाहिए यह बीजबी की इमेज और काम ऐसा नहीं है कि हिंसा के रास्ते बर जाये हम कोई कॉमिनिस्ट या कॉमिनिस्ट माले नहीं है हम हिंसा के रास्ते नहीं जाते हम तो शांती से ही करनाठक जीते है हम शांती से ही हर राज्य जीते है गुजरात में कभी हिंसा हुई बाकी कहा हिंसा हुई जो राज्य बिहार में अभी जीता बिहार में हिंसा हमारे तरफ से तो कुछ नहीं हुई और शांति पूर्ण दरीके से हम जीतते हैं अब बंगाल की बारी है बंगाल भी हम शांति पूर्ण दरीके से जीतेंगे लोगों अंदोलन पर आपने हमसे डीटेल में बात की, बंगाल में जिस तरह से हिंसे रोई है, उस पर क्या सरकार का अगला प्रेंड वेक्शन होगा, इस पर बातचीत की, बहुत बहुत शुक्रिया समय देने हैं